क्रीमी क्रीमी टेक्सचर वाला आज बनाते हैं खरबूजे का मिल्क शेक या फिर खरबूजे का शरबत भी कह सकते हैं इसे, या फिर आप इसे मस्क मेलन मिल्क शेक भी कह सकते हैं, जो बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है। अब जिसे मस्क मेलन का टेस्ट पसंद नहीं है, वो भी इसे दो दो ग्लास भर के पियेंगे, ये इतना मज़े का बनता है। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Zeenat in the kitchen में आप सबका वेलकम है। तो इसे किस तरह बनाते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें डलते हैं, चलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने खरबूजा लिया है, ये बहुत ही फ्रेश है। अब इसे कट कर लेते हैं। अब इसमें से बींजे निकालेंगे और इसका पल्प निकाल लेते हैं। इसका पल्प निकालना बहुत ही आसान है। तो ये देखिए चम्मच से ऐसे बींजे को निकाल लेंगे और ये देखिए चम्मच से ऐसे राउंड राउंड शेप में हम घुमाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से इसका पल्प निकलेगा। तो इसी तरह मस्क मेलन का सारा पल्प निकाल कर रख लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो देखिए इसी तरह मैंने दो खरबूजे का पल्प निकाल कर रख लिया है। तो दो खरबूजे के पल्प से हम आज मिल्क शेक बनाएंगे। तो देखिए दो खरबूजे से एक कटोरी भर के पल्प निकला है। यहाँ मैंने बारीक वाले साबूदानों को पानी में भिगोने के लिए रखा है। तो ये लगभग एक चौथाई कप जितने हैं। यहाँ मैंने 700 ml जितना दूध गर्म होने के लिए रखा है। जैसे ही दूध गर्म होगा हम गैस की फ्लेम स्लो कर लेते हैं। ठंडा ठंडा सा ये शरबत इफ्तारी में आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए दूध में उबाल आ चुका है और गैस की फ्लेम मैंने स्लो कर ली है। अब हमने जो साबूदानों को भिगोने के लिए रखा था उन्हें डाल लेते हैं पानी से अलग करके। ये साबूदाने बहुत ही जल्दी गल जाएंगे क्योंकि हमने पानी में भिगोया है और ये छोटे साइज़ के हैं। अब साबूदानों को थोड़ा सा पकने देते हैं। अब इसमें हम कस्टर्ड पाउडर को डालेंगे जो इस शरबत को बहुत ही क्रीमी बनाएगा और टेस्टी भी। तो नॉर्मल दूध मैंने एक कटोरी निकाल कर रख लिया था और उसमें डेढ़ चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और कस्टर्ड पाउडर को इस दूध में घोलकर आधा आधा करके हम इसमें मिक्स करेंगे। तो ये देखिए कस्टर्ड पाउडर मैंने दूध में डाल लिया है। अब इसका घोल बनाकर इसमें डालेंगे। तो गैस की फ्लेम स्लो ही रखेंगे और धीरे धीरे करके कस्टर्ड पाउडर को इसमें मिक्स करते हुए अच्छी तरह चम्मच से मिलाएंगे। तो ये देखिए साबूदाने भी अब लगभग पक चुके हैं। अब इसमें हम कस्टर्ड पाउडर के घोल को मिक्स कर लेते हैं। बच्चों को ये इतना पसंद आएगा कि जब कभी भी आप खरबूजे लाएंगे तो आपसे यही बनवा कर पिएंगे। गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं और इस तरीके के मिल्क शेक, शरबत या फिर ठंडी चीज़ें बनते ही रहते हैं। तो इस तरीके से आप जब कभी भी खरबूजा लाएंगे तो बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप कस्टर्ड पाउडर को मैंने इसमें मिला लिया है, ये देखिए। अब स्लो फ्लेम पर ही कस्टर्ड पाउडर को भी अच्छी तरह पकने देते हैं।
तो कस्टर्ड पाउडर को इसमें ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो ये पकते पकते बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी खीर की तरह। हमें खीर की तरह गाढ़ी इसे नहीं बनाना है तो इसे थोड़ा सा ऐसे पतला ही रखेंगे, इसलिए कस्टर्ड पाउडर को थोड़ा सा ही डालिएगा। अब लगभग कस्टर्ड पाउडर भी पक चुका है, साबूदाने भी पक चुके हैं। अब इसमें मिल्क मेड को ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। इसमें ज़्यादा भी मत डालिएगा क्योंकि नेचुरली मस्क मेलन में भी मिठास होता ही है। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें मिल्क मेड ऐड कर लिया है, तो इससे जो है ये और भी रिच बनेगा और बहुत ही क्रीमी बनेगा। अब एक से दो मिनट के लिए मिल्क मेड को भी इसमें पकने देते हैं। तब तक हम जूसर जार में खरबूजे के पल्प को डालकर इसे पीस लेते हैं। आप चाहे तो इस पल्प को दरदरा भी पीस कर डाल सकते हैं या फिर एकदम बारीक भी पीस कर इसमें डाल सकते हैं। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए अब इसे मैंने पीस लिया है। अब इसमें ऐड करते हैं, धीरे धीरे करके डालते हुए गैस की स्लो फ्लेम पर ही इसे मिक्स करेंगे। इस मिक्सचर को ऐड कर लेने के बाद देखिए इसमें कलर चेंज हो रहा है, बहुत ही खूबसूरत कलर आया है इसमें। बस दो मिनट इसे पका लेते हैं और फिर गैस की फ्लेम को बंद करके बिल्कुल इसे ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद इसे फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए ज़रूर रखिएगा। इसे देखते ही आपको पता चल रहा होगा ये कितना टेस्टी और क्रीमी बना है। तो ये देखिए अब इसे ठंडा कर लेते हैं बिल्कुल। अब मैं नज़दीक से आपको दिखाती हूँ इसका देखिए कलर और टेक्सचर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस इस तरीके की कंसिस्टेंसी रखिएगा। अगर ज़्यादा गाढ़ी होगी तो फिर ये ठंडा होकर और भी गाढ़ा हो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा इसे पतला ही रखिएगा। अब फ्रिज में रखकर इसे ठंडा कर लेने के बाद सर्व करते हैं। और शरबत के लिए मैंने यहाँ पर सब्जे के बीज को पानी में भिगोने के लिए रखा था। पहले ग्लास में हम आइस क्यूब्स डाल लेते हैं, तो यहाँ पर मैंने आइस क्यूब डाल लिए हैं। अब इसमें सब्जे के बीज ऐड करेंगे और एकदम ठंडा ठंडा सा ये शरबत भी इसमें डाल देते हैं। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं ये कितना क्रीमी बना है और ठंडा ठंडा ही इसे पीने में मज़ा आता है। अब गार्निशिंग के लिए खरबूजे के थोड़े से पीसेस डाल लेते हैं इसके ऊपर। अब ऊपर से थोड़ा ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे, आपको जो पसंद है आप ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर काजू और बादाम डाले हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है। आप भी इसी तरह एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। इसी तरह सिंपल और आसान रेसिपीज मैं आपके लिए लेकर आती रहूंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.